नमस्कार दोस्तों, मुझसे एक सवाल आजकल कई बार पूछा जा रहा है कि इस Pandemic के चलते Meri Job chali gayi hain और क्या मैं Share Bazaar में ट्रेडिंग कर सकता हूँ या मैं Share Bazaar में काम करना शुरू कर सकता हूँ। तो दोस्तों, आज मैं इसी सवाल का जवाब देने की कोशिश करूँगा और उम्मीद करूँगा कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल सके। इस Pandemic के कारण बहुत सारे लोगों की Job chali gayi है और आने वाले समय में और भी बहुत लोगों की जॉब जा सकती है। और इस Pandemic के कारण जो स्थिति अभी बनी हुई है, इस स्थिति में कब तक सुधार होगा यह अभी हमें पता नहीं है, लेकिन हमें यह पता है कि हमें हमारे दैनिक जीवन के खर्चे तो चलाने ही हैं और इसी बात को ध्यान में रखकर लोग नए-नए काम करने के विषय में सोचने लगे हैं, जिसमें से Share Bazaar एक अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि कोई भी काम जिसका नॉलेज आपको नहीं है, उस काम को करना बहुत ही मुश्किल और ख़तरनाक हो सकता है, चाहे वो Share Bazaar का काम हो या कोई भी दूसरा काम। और Share Bazaar का काम करना कोई आसान काम तो है नहीं। इसके लिए आपको पहले Technical Analysis की जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर Share Bazaar का काम इतना ही आसान और सरल होता तो हर कोई इसी काम को कर रहा होता। तो चलिए अब हम आपके सवाल की तरफ चलते हैं कि Pandemic के कारण Meri Job chali gayi है और क्या मैं Share Bazaar का काम कर सकता हूँ। तो इस सवाल का जवाब होगा मेरी तरफ से हाँ बिल्कुल, आप Share Bazaar का काम करना शुरू कर सकते हैं। और काम शुरू करने के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता यह है कि आप किसी एडवाइजरी कंपनी को हायर कर सकते हैं जो आपको बाजार में काम करने की टिप देगी। लेकिन इसमें समस्या यह है कि आजकल कई सारे लोग एडवाइजरी कंपनियां खोलकर बैठे हैं और कई सारे लोग तो टेलीग्राम चैनल पर भी टिप देते हैं। तो इतने सारे ऑप्शन में से एक सही एडवाइजरी कंपनी ढूंढना घास के ढेर में सुई ढूंढने के बराबर है। और जो लोग Share Bazaar में अनुभवी होते हैं उनके अनुसार कभी भी किसी भी एडवाइजरी कंपनी से टिप लेकर काम नहीं करना चाहिए। वैसे तो कुछ एडवाइजरी कंपनियां ऐसी होती हैं जो आपको सही सलाह और सही टिप देती हैं, लेकिन अधिकतर सारी की सारी कंपनियां बेकार और बकवास होती हैं। और अगर आपने इनकी टिप पर काम किया तो हो सकता है कि आप अपना पूरा का पूरा पैसा गंवा दें। इन कंपनियों को आपके प्रॉफिट या लॉस से कोई लेना देना नहीं होता है, यह तो आपसे बस फीस के नाम पर अपनी जेब भरने में लगे रहते हैं। तो अगर आप इस पहले रास्ते से शुरुआत करना चाहते हैं तो मेरी सलाह यह है कि आप ऐसा कुछ भी मत कीजिए, इससे आप कभी भी प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। इसके बाद दूसरा रास्ता यह है कि आप खुद Technical Analysis के विषय में सीखें और खुद ही बाजार को एनालाइज करें। Technical Analysis आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बिल्कुल फ्री में सीख सकते हैं। हमारे चैनल पर Technical Analysis के लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा वीडियो हैं, आप इन्हें देखकर आसानी से Technical Analysis सीख सकते हैं और प्रोफेशनल ट्रेडर बन सकते हैं। Technical Analysis सीखने के बाद आप कम से कम छः महीने तक पेपर ट्रेडिंग करके देखिए, जिससे कि आपको यह पता चल सके कि आप बाजार में प्रॉफिट कमा पा रहे हैं या नहीं। अगर आप प्रॉफिट बना पा रहे हैं तो ही ट्रेडिंग की शुरुआत करें। दोस्तों, Share Bazaar में काम करना कोई मजाक तो है नहीं, इसलिए आपको Technical Analysis की सही जानकारी और रिस्क मैनेजमेंट के विषय में सीखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप एक बात को जान लीजिए कि Share Bazaar में काम करने आए सौ लोगों में से नब्बे लोग यहाँ पर अपना पैसा गंवाते ही हैं, क्योंकि उनको बाजार का सही नॉलेज नहीं होता है और ना ही Technical Analysis की जानकारी होती है। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप पहले Technical Analysis के विषय में सीखें, उसके बाद ही ट्रेडिंग की शुरुआत करें। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल ही गया होगा। और अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।